नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, हम लोग ऑक्सफोर्ड एटलस सीरीज का अध्ययन कर रहे थे। पार्ट टू हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आज पार्ट थर्ड की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि पड़ोसी देशों से सटे भारतीय राज्य, यानी कौन-कौन से भारतीय राज्य राज्यों की सीमा पड़ोसी देशों के साथ लगती है और इससे जुड़े और भी इम्पोर्टेंट कौन-कौन से प्रश्न हमारे exam में बनते हैं, उनको भी इसी वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मैप में इन राज्यों की स्थिति भी हम लोग देखेंगे और साथ ही साथ हम लोग इसकी ट्रिक भी याद करेंगे। यदि आप ट्रिक से याद करना चाहते हैं तो आपको ट्रिक भी मिल जाएगी और आप काफ़ी लंबे समय तक इसको याद कर सकेंगे। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए, सबसे पहला देश जो है हमारे उत्तर पश्चिम में स्थित है वो है पाकिस्तान। अब पाकिस्तान के साथ कौन-कौन से राज्य सीमा रेखा बनाते हैं तो यहाँ सबसे पहले हम लोग मैप में देखेंगे, बाद में ट्रिक की बात करेंगे। तो यहाँ पे मैप में यदि देखते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो ये है अरब सागर और यहाँ गुजरात के साथ ही पाकिस्तान की सीमा शुरू होती है। ये है पाकिस्तान। अब यहाँ गुजरात सबसे पहला राज्य मिलेगा, ठीक है। पहला राज्य कौन सा होगा? गुजरात। और उसके बाद यहाँ से राजस्थान। यदि आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो सभी राज्यों की मैप में स्थिति क्या है इसको हमने पार्ट फर्स्ट में ही बताया था। यदि आपने वो वीडियो अभी तक ना देखी हो तो ज़रूर देख लीजिएगा। गुजरात के बाद यहाँ राजस्थान शुरू होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो दूसरा राज्य हो जाएगा पाकिस्तान से जो सटा हुआ है राजस्थान। और यहाँ से यहाँ तक का ये राज्य है पंजाब, तो तीसरा राज्य हो जाएगा पंजाब। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे पहले ये जो स्थिति थी ये जम्मू कश्मीर राज्य था, लेकिन अब वर्तमान में ये दो केंद्र शासित प्रदेशों में बट गया है। एक है इस साइड में ये जम्मू कश्मीर और इधर ये है लद्दाख, ठीक है। तो अब यहाँ पे दो राज्य बन गए हैं। तो ये नए मैप के हिसाब से हम आपको यहाँ पे ट्रिक बता रहे हैं, आपको अब आगे अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया था पंजाब, यहाँ से ये इतना स्टेट है जम्मू कश्मीर, ये चौथा है, और यहाँ से ये जो है ये है लद्दाख। तो पांच राज्य हैं टोटल जिनकी सीमा रेखा पाकिस्तान के साथ लगती है। तो ये पांच राज्य थे जिनकी सीमा रेखा लगती है पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान के साथ कितने राज्य लगे हैं? पांच राज्य लगे हैं। और इसके लिए हम लोग ट्रिक याद करेंगे तो ट्रिक याद करेंगे गुजरापल। गुजरापल हम लोग इसलिए याद करेंगे क्योंकि पाकिस्तान कभी भारत का ही हिस्सा था। आज़ादी से पहले भारत और पाकिस्तान एक ही देश थे, लेकिन अब ये गुजरे पल की बात हो गई है, ठीक है। तो इससे हमें याद हो जाएगा गुजरापल जो है इसका है पाकिस्तान का। तो यहाँ पे गु से देखेंगे तो हो जाएगा गुजरात, जा से देखेंगे जम्मू कश्मीर, रा से हो जाएगा राजस्थान, पा से हो जाएगा पंजाब और ला से हो जाएगा लद्दाख। तो ये पांच राज्य हो जाएंगे जो कि अपनी सीमा रेखा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ। अब यहाँ पे दोस्तों एक प्रश्न और पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी सीमा रेखा सर्वाधिक लंबी है, यानी पाकिस-, लंबी सीमा रेखा वाला कौन सा राज्य है जो कि पाकिस्तान से सटा हुआ है। तो यहाँ पे एक प्रश्न जो पूछा जाता है उसका आंसर यहाँ पे मिलेगा, वो है सर्वाधिक लंबी सीमा वाला राज्य होगा राजस्थान। यहाँ पे देखेंगे मैप में, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो है सीमा रेखा बनती है राजस्थान की। और उसके बाद एक प्रश्न और पूछा जाता है कि भारत व पाकिस्तान की सीमा रेखा क्या कहलाती है, किस नाम से जानी जाती है। तो ये वाली लाइन जो है, ये वाली लाइन यहाँ से यहाँ तक, ये सब भारत की पाकिस्तान की जो सीमा रेखा है इसको कहते हैं Radcliffe line, Radcliffe रेखा। अब रेड क्लिफ रेखा जो है इसका निर्धारण कब हुआ था, तो इसका निर्धारण हुआ था 15 अगस्त 1947 को, यानी कि आज़ादी के दिन। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। अब आगे हम लोग देखते हैं अगला जो है चीन से सटे भारतीय राज्य। अब चीन से सटे कौन-कौन से भारतीय राज्य हैं, सबसे पहले हम लोग मैप में देखेंगे। तो यहाँ पे ये China है। अब China यहाँ से देखेंगे तो सबसे पहला राज्य आपको मिलेगा, यहाँ से ही शुरू होता है, वो है यहाँ तक लद्दाख। ठीक है, पहला राज्य मिलेगा लद्दाख। दूसरा राज्य यहाँ से ये मिलेगा हिमाचल प्रदेश, मैप में अभी आप देखिए। तीसरा राज्य यहाँ से हिमाचल प्रदेश के बाद उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड तीसरा राज्य हो जाएगा। फिर यहाँ से नेपा-, Nepal स्टार्ट हो जाता है। एक राज्य आपको यहाँ बीच में फिर मिलेगा जो कि है सिक्किम, और अंत में यहाँ पे सबसे पूर्व में जो राज्य मिलेगा वो होगा अरुणाचल प्रदेश। तो कुल मिला के पांच राज्य यहाँ भी हैं जो कि China के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं। अब इसकी यदि हम लोग ट्रिक से बात, ट्रिक की बात करें तो ट्रिक हो जाएगी यूएस ऊषा लद्दाख गई। अब यहाँ पे U S H A Usha Ladakh गई, ये एक नॉर्मल ट्रिक जो है आप याद कर लीजिए। अब यहाँ से आपको ये पांचों देशों के, पांचों प्रदेशों के नाम याद हो जाएंगे जो कि China से सटे हैं। यू से हो जाएगा उत्तराखंड, एस से हो जाएगा सिक्किम, एच से हो जाएगा हिमाचल प्रदेश और ए से हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, और लद्दाख अपने आप में पूर्ण रूप से यहाँ पे लिखा गया है। तो कुल पांच राज्य हैं जो कि China के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं और इनकी यहाँ से लेके मैप में स्थित देखेंगे तो यहाँ तीन राज्य इधर हैं और एक यहाँ सिक्किम है और सबसे अंत में यहाँ पूर्व में अरुणाचल प्रदेश है। ठीक है, और इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि हमारे exam में पूछे जाते हैं, यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले पूछा जाता है कि सबसे लंबी सीमा चीन के साथ किस राज्य की सबसे लंबी सीमा रेखा है, तो वो होगा लद्दाख। अब वर्तमान में ये आंकड़ा चेंज हो गया है, अब ये क्या है, लद्दाख, जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट है। अगर वैसे देखा जाए तो इसी पार्ट में भारत और चीन का विवाद चल रहा है, जिसे अक्साई चीन कहा जाता है। इसको हमने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। लेकिन सबसे लंबी सीमा रेखा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की चीन से, चीन के साथ मिलती है, तो वो होगा वर्तमान में लद्दाख। अब यहाँ पे चीन से संबंधित एक फैक्ट और exam में पूछा जाता है कि यह दूसरी सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा बनाने वाला देश है। भारत के साथ जितने भी देशों की सीमा रेखा लगी हुई है उसमें चीन दूसरे स्थान पे है। पहले स्थान पे आगे चल के हम लोग देखेंगे बांग्लादेश है, लेकिन यहाँ पे चीन का स्थान क्या है, दूसरा है। और एक और पूछा जाता है कि भारत व चीन की सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है, तो वो है मैकमोहन। भारत और चीन की जो सीमा रेखा है उसको मैकमोहन रेखा कहते हैं और इसका निर्धारण 1914 में शिमला में किया गया था, हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और थे जो कि यहाँ पे exam में पूछे जाते हैं, उसको भी हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया है। अगला देश देखते हैं जो कि है Nepal. अब Nepal के बारे में यहाँ पे मैप में देखेंगे तो कौन-कौन से राज्य हैं जो कि Nepal के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं। तो यहाँ पे आएगा सबसे पहला उत्तराखंड। उत्तराखंड यहाँ पे देखेंगे मैप में तो ये Nepal है, ये पूरा देश यहाँ से यहाँ तक ये Nepal है। अब यहाँ से पूरा सबसे पहला राज्य मिलेगा उत्तराखंड, ठीक है। उसके बाद आएंगे तो ये मिलेगा यहाँ से यहाँ तक उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी। उसके बाद आएगा तीसरे नंबर पे बिहार और चौथे नंबर पे यहाँ पे देखेंगे ये पश्चिम बंगाल यहाँ से यहाँ तक का गया हुआ है, तो ये आएगा पश्चिम बंगाल और लास्ट में ये छोटा सा पार्ट है सिक्किम का। तो कुल पांच राज्य यहाँ पे भी हैं जो कि Nepal के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं। तो इसके लिए एक ट्रिक याद करेंगे, ट्रिक है यूपी की बस, ठीक है। छोटी सी ट्रिक है कि यूपी की बस Nepal गई। अगर आप याद करना चाहते हैं तो याद कर सकते हैं कि यूपी की बस कहाँ गई, Nepal गई। अब यहाँ पे यूपी से याद कर लेंगे, यू से हो जाएगा उत्तर प्रदेश, पी से हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ठीक। और की यहाँ पे साइलेंट है, जो इंग्लिश में लिखा हुआ है वही उतना ट्रिक है। बी से याद करेंगे बिहार, यू से हो जाएगा उत्तराखंड और एस से हो जाएगा सिक्किम। ये कुल पांच राज्य हैं जिनकी सीमा रेखा Nepal के साथ लगती है। और यहाँ पे यदि प्रश्न पूछा जाता है कि Nepal के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा किस प्रदेश की है, तो उसका आंसर हो जाएगा बिहार, जो कि ये फैक्ट ये भी है, कभी-कभी पूछा जाता है exam में, तो इसको भी हम लोग इसमें कवर करते हैं। अगला जो देश है उसको हम लोग देख लेते हैं, वो है Bhutan. अब Bhutan जो है छोटा सा देश है, भारत का पड़ोसी। अब यहाँ पे देखेंगे कौन-कौन से जो है भारतीय राज्य हैं जो कि Bhutan के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो राज्य आएगा वो आएगा सिक्किम। अब यहाँ पे Bhutan देखेंगे, ये बीच का ये Bhutan है और यहाँ पे एक छोटा सा भारतीय प्रदेश है जो कि तीन देशों से घिरा हुआ है। अभी कभी-कभी पूछा जाता है, एक तरफ Bhutan है, एक तरफ Nepal है, एक तरफ China है। तो सिक्किम सबसे पहला Bhutan का पड़ोसी राज्य है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे पश्चिम बंगाल। अब पश्चिम बंगाल देखते हैं आप, बंगाल की खाड़ी से लेके ये किनारे किनारे यहाँ से लेके यहाँ तक Bhutan तक गया हुआ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल दूसरा राज्य। तीसरा राज्य हो जाएगा असम, ये येलो वाला पार्ट जो देख रहे हैं ये असम है। और चौथा हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे है, ठीक है। तो Bhutan से कुल चार भारतीय राज्य जो है अपनी सीमा रेखा बनाते हैं, जिसमें सबसे लंबी सीमा रेखा असम की है, ठीक है। यदि पूछा जाता है कि Bhutan से सटे सभी भारतीय राज्यों में सबसे लंबी सीमा रेखा किसकी है, तो असम की है। अब आप ट्रिक से यदि आप याद करना चाहते हैं तो ट्रिक इसके लिए हो गई Bhutan के साहब, Bhutan के साहब। अब साहब के, के यहाँ पे देखेंगे एस डबल ए बी। अब एस डबल ए बी में देखेंगे कि एस से हो जाएगा सिक्किम, ए से हो जाएगा असम और दूसरे ए से हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश और बी से हो जाएगा बंगाल, यानी कि पश्चिम बंगाल। तो इस साब ट्रिक याद कर लेंगे, Bhutan के साब। अब साब में एस डबल ए वी, तो ये चारों जो है जितने राज्य हैं उनके पहले पहले वर्ड यहाँ पे लिखे गए हैं। अगला देश हम लोग देख लेते हैं बांग्लादेश। अब बांग्लादेश जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी प्रश्न इस जो है देश से पूछे जाते हैं। अब बांग्लादेश जो कि एक साइड देखेंगे यहाँ बंगाल की खाड़ी है और ये चारों तरफ से देखा जाए अगर तीन तरफ से तो भारतीय राज्यों से घिरा हुआ है, एक तरफ इसमें दक्षिण की साइड बंगाल की खाड़ी है। सबसे पहला राज्य यहाँ पे जो आपको मिलेगा पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल है। और उसके बाद दूसरा राज्य यहाँ पे देखेंगे येलो वाला पार्ट छोटा सा यहाँ पे टच करता है असम का। उसके बाद यहाँ पे है मेघालय और इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये मिलेगा छोटा सा राज्य त्रिपुरा और यहाँ पे देखेंगे आएगा तो ये मिजोरम, ठीक है। तो ये कुल पांच राज्य हैं भारतीय राज्य जो कि बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं। अब यहाँ से जुड़े कुछ फैक्ट और हैं जो कि पूछे जाते हैं कि सबसे लंबा लंबी सीमा रेखा किसकी लगती है बांग्लादेश के साथ, तो पश्चिम बंगाल, जो कि यहाँ से शुरू होती है बंगाल की खाड़ी से और यहाँ से किनारे किनारे यहाँ असम तक आती है, ठीक है। तो सबसे लंबी सीमा रेखा किसकी लगती है, किस प्रदेश की, तो पश्चिम बंगाल की। और सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा बनाने वाला देश है भारत के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा बनाने वाला देश कौन सा है, तो वो है बांग्लादेश, ठीक है। दूसरे नंबर पे हम लोगों ने देखा था China आता है और पहले नंबर पे आता है बांग्लादेश। अब यहाँ पे यदि आप इसको ट्रिक से याद करना चाहते हैं तो ट्रिक इसके लिए याद कर लीजिए, मेघा अब मित्र है, मेघा अब मित्र है। अब यहाँ पे देखेंगे मेघा से क्या हो जाएगा, मे से हो जाएगा मेघा से मेघालय, आ से हो जाएगा असम, बा से हो जाएगा बंगाल और मी से हो जाएगा मिजोरम और ता से त्रा से हो जाएगा त्रिपुरा। ये कुल पांच राज्य हैं जो कि बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा रेखा बनाते हैं, जिसमें सबसे लंबी सीमा रेखा पश्चिम बंगाल की है। अगला जो है देश देख लेते हैं हम लोग कौन सा है, तो यहाँ पे अगला देश आएगा म्यांमार। अब म्यांमार की सीमा रेखा किन जो है भारतीय राज्यों के साथ लगती है, और म्यांमार की सीमा रेखा यहाँ पे देखने से पहले दोस्तों यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अब म्यांमार के साथ यहाँ पे देखते हैं हम लोग, तो म्यांमार सबसे भारत के पूर्व में स्थित जो है देश है। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ उत्तर से साइड में अगर शुरू करते हैं दक्षिण तक, तो सबसे उत्तर में आता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश सबसे जो है उत्तर में भारतीय राज्य है। दूसरे नंबर पे आता है नागालैंड, ठीक है, ये नागालैंड है। तीसरे नंबर पे आता है मणिपुर और चौथे नंबर पे आता है मिजोरम। तो ये चार राज्य हैं जो कि म्यांमार के साथ अपनी सीमा रेखा साझा करते हैं। और यहाँ पे इसकी सबसे लंबी जो सीमा रेखा है वो है अरुणाचल प्रदेश, जो कि म्यांमार से लगी हुई है। कहीं कहीं बुक में आपको मिजोरम भी मिल सकता है, क्योंकि 10 किलोमीटर का ही अंतर है दोनों की सीमा रेखा में। 520 किलोमीटर सीमा रेखा बनाता है अरुणाचल प्रदेश और 510 किलोमीटर सीमा रेखा बनाता है मिजोरम। तो कंफ्यूज ना होइएगा, पहले नंबर पे देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश ही आता है। अब यहाँ पे इसकी ट्रिक हमने आपको पहले भी बताई थी, तो ट्रिक में याद करेंगे अरुणा मामी, अरुणा मामी म्यांमार गई, ठीक है। अब अरु से आ से हो जाएगा, अरु से हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, ना से हो जाएगा नागालैंड, मा से हो जाएगा मणिपुर और मी से हो जाएगा मिजोरम। तो ये चार क्रम से भी याद हो जाएगा, अरुणा मामी म्यांमार गई, ये ट्रिक हो जाएगी। अब लास्ट में जो है एक बचा हुआ देश है, उसको देख लेते हैं हम लोग कौन सा है, वो है अफगानिस्तान, ठीक है। अफगानिस्तान यहाँ पे देखेंगे कि पाकिस्तान के ठीक जो है और उत्तर में अफगानिस्तान है और ये छोटा सा इसका पटल, पतला सा भाग जो है आके यहाँ पे लद्दाख के साथ टच करता है। तो केवल एक राज्य जो है अफगानिस्तान का भारतीय राज्य के साथ जो है अपनी सीमा रेखा बनाता है, वो है लद्दाख वर्तमान में, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो ये पीओके में आता है, जिस पर पाकिस्तान का अधिकार है लद्दाख में, लेकिन जो है exam में पूछा जाता है तो लद्दाख जो है एक राज्य है जो कि अफगानिस्तान के साथ सीमा रेखा बनाता है। तो कुल इतने जो है पड़ोसी देश थे भारत के जो कि भारतीय राज्यों के साथ सीमा रेखा बनाते थे। यदि आप इनकी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।